MP Farming 47 में आप सभी का एक बार फिट से सौगत है तो आज हम हमारे प्लाट में हर्विसाइट का स्प्रे करा रहे हैं तो कुछ इस तरीके से हमारा हर्विसाइट डलता है यह आगर आप पावर दे होगे तो लगवग यह 20 लिटर का पावर है उसमें दो व्यक्ति आसानी से डाल देते हैं तो कि इसमें बारीग बारिक गहांस बहुत ज़ादा मात्रा में मतलब अतला इस ज्यादा मात्रा में भी नहीं है तो कहिए कि गहांस पूर्ण रूप से चुटकारा पाने के लिए अपने इसमें दो चीजें में ले रहे हैं एक तो परसूत और दूसरा क्लोविन जो की बहुत ज़्यादा फेमस भी है और अगर बात करें इस प्लाट की तो इसको पूरे सत्रा दिन अच्छी है और कहाई कि हानई में और कुछ पानी आ रहा था कभी अमारे जो भाई साब है करन भाई साब पटेल साब ये भी क्या है कि दबाई डालने के लिए आनी रहत है क विया समय नहीं है तो इस चकर में क्या है कि बेसे हमारा जो दबाई डालने का सही समय अगर देखा जाए तो स्वाइवीन में लगभग 12 दिन से लेकर 14 दिन के बीच में अगर आपने हर्विसाइट का स्प्रे कर दिया तो इसका रेल्ट आपको बहुत अबल तरीका को मिलता ह जो आप पोस्ट इमर्जेंस हर्विसाइट डालते हैं अब की वसल उगने के बाद जो भी हर्विसाइट डालते हैं उसको आपको इस तरीके से लिनना चाहिए लगभग 12 से 14 दिन के बीच में अभी देखा जाए तो हमारा यह जो गोल कंप्लीट है इसमें हमने एक क्लोबि देखेंगे कि गहां सास रहा तो फिर हाँ से निकलाना बकलाना वारा साली चीजे करेंगे और इधर जो है वो 19 तारीक की है तो इसमें देखते हैं आज या फिर कल में इसमें भी डलेंगे तो उसमें जब भी हर्विसाइट डलेगा उसके बारे में आपको बताएंगे इध इसके साथ कहा है कि कई किसान यह बूचते कि हमारी फसल को जटका ना लगे जिसे 15 दिन के बाद अगर हम डाल रहे हैं कि 25 दिनों के बाद भी डालते रहते हैं तो 25 दिनों के बाद अगर अगर आप हर्वी साइड डाल रहे हैं तो इसको नहीं डालने तो ही अच्छा है लगबग 17 दिन मेरे इसाब से 17 दिन लास्ट है आखरी है इसके बाद हर्वी साइड का स्तमाल नहीं करना चाहिए अभी कहा है कि फसल को जटका ना लगे इसलिए हम हमें के सिट्ध दोनों का काम्पिनेशन ले रहे हैं और इसके काम्पिनेशन चीन क्या है कि यह जो श्री सिद्धी का प्रोड़क्ट है वह काफ़ी ज्यादा एक्सिलेंट आते हैं इनका हमेसार स्वेल्ट हमको मिलता है क्यूंकि मिर्च में भी इसके जो खाद यूस किये उसमें बहुत ज़्यदा फर्क है अगर स्रीशिद्धी का प्रोड़क्ट हमेशा आप यूज़ करोगे तो इसमें आपको औरिजिनल्टी दिखती है वड़ा समयंगा जुरूर आता है लेकिन अच्छा प्रोड़क्ट है इसके साथ कई किसानों का एक कुस्चन रहता है कि क्य हम हर्वी साइड के साथ में इंसेक्टि साइड को मिला सकते हैं क्या अगर हम हुमिकेसिट को मिक्स करेंगे तो क्या इसके मिक्स करने से हमारा रेल्ट कम होगा तो मेरे ही साब से तो इसका कोई रेल्ट के उपर कोई इफेक्ट पड़ता है क्योंकि हर्वी साइड का काम अल क्युक्ति करें तुम है कि जए लेन लेंसे के और लिंसेक्ट साइट में तो क kingdom आप लिग अगर अकषे पी मिलता है पहला जो पीनलच क्प्रेप्ज में का में लिया चाहिए या फिर आप अलिका ले फिर अलिगा का अल्टरनेटिव का एक वीडियो बहुत शांदार है हमारा जो हमने में चलर बना कर रखा है उसका लिंक भी खिर इसमें डाल देंगे तो अलिगा की जगह आप लेम्ला सालोथीन ले सकते हैं CS फार्म में जो कि इस तरीके से आपको मिलेगा CS फार्म में अलग से ले ले तो दोनों का जब आप अलिका है वो इस तरीके से उसका इस्तमाल कर सकते हैं और लेम्ला सालोथीन ले तो इसका आपको बहतर तरीके सरेल्टम में बिलेगा और उसे के साथ में कहाए कि जो डालने वाला वेक्ती है उसको भी कोई परिशानी नहीं आईगी तो कर दो कर दोग सकते हैं और ले कि जो दुँँ कि जो दू में कि जो डालने बिलेगा है।